नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम ज्योत्सना सिंह है और मेरे यूट्यूब चैनल का नाम jyotshree amazing recipes है। आज मैं फ़र्स्ट टाइम वीडियो बनाई हूँ और कुछ मीठे से शुरुआत करना चाहती हूँ, इसीलिए मैं आज sabudane ki khir बनाने जा रही हूँ। sabudane ki khir के लिए आपको एक कटोरी साबूदाना लेना है, भिगोया हुआ साबूदाना, दो घंटे पहले मैंने भिगोया है, चीनी, घी और इस तरीके से आपको कटी हुई ड्राई फ्रूट्स लेना है। इसके बाद आपको एक कढ़ाई लेनी है, कढ़ाई को लेकर के आपको कढ़ाई, गैस जला लेना है, कढ़ाई रख देना है। जैसे ही आपको उसमें आप घी डालना है, जो भी मैंने चम्मच में घी लिया है उसको आप डाल लेंगे। डाल करके थोड़ा सा घी को गर्म होने देंगे। जैसे हल्का हल्का घी गर्म हो जाता है उसमें ये जो आप ड्राई फ्रूट्स देख रहे हैं आपको उसमें डाल देना है। कढ़ाई में इस तरीके से सारे ड्राई फ्रूट्स डाल देने हैं एक एक करके। जब सारे ड्राई फ्रूट्स एक एक करके डाल देंगे उसके बाद अपनी ड्राई फ्रूट्स को पाँच मिनट तक हल्की फ्लेम पे भून लेना है। <laughs> इस तरीके से देखिएगा कैसे, जिसमें से जब अच्छी अच्छी खुशबू आने लगे तब आपको कढ़ाई के फ्लेम को बंद कर देना है। अभी इस तरीके से आप भूनते रहिए, अच्छी खुशबू आने लगी है। हो सकता है वीडियो में कुछ मिस हो जाए, कुछ इंग्रेडिएंट्स डालते टाइम मैं दिखा ना पाऊँ क्योंकि ये मेरा पहला वीडियो है। देखिए मैंने अच्छे से इस तरीके से भून लिया है सारे ड्राई फ्रूट्स को। अब मैं एक कटोरी में उसे निकाल के अलग कर दूँगी। गैस फ़िलहाल मैंने बंद कर रखा है। निकालते टाइम आपको गैस बंद कर देना है, नहीं तो जल जाएगा। जो भी इसमें आप देख रहे हैं बचा हुआ, थोड़ा थोड़ा घी बचा हुआ है, तो इसमें हम बचे हुए घी में अपने साबूदाने को भुनेंगे। इस साबूदाने को भी बस चार से पाँच मिनट तक भूनना है, वो भी लो फ्लेम पे भूनना है, मतलब मध्यम आंच पे, मतलब मध्यम से भी कम आंच होगा उस पे आप भुनिएगा। देखिए इस तरीके से साबूदाना दिख रहा है ना, मैंने दो घंटे पहले ही भिगो करके इसका सारा पानी निचोड़ करके भिगोया था। देखिए कैसे खिले खिले से लग रहे हैं भुनने के बाद, और इसमें से खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। साइड में देख रहे हैं आप, मैंने दूध भी रख दिया हुआ है एक पतीले में गर्म होने के लिए। दूध को उबाल रही हूँ, लगभग एक लीटर दूध है। मैंने फ़िलहाल अपनी फ्लेम को कम ही रखा हुआ है, बाद में बंद कर दूँगी। पाँच मिनट लगभग मैंने भुना हुआ है इसे।
दूध दूध को हमेशा उबाल करके ही उसमें आप sabudana डालिएगा, नहीं तो आपका sabudana जो दूध रहेगा वो फट जाएगा साबूदाने की वजह से। मैंने आटा भी देखिए गूँथ के रख लिया हुआ है, पराठा बनाना है। क्योंकि आज गुरुवार है और हम और हमारे पति गुरुवार को उपवास करते हैं। मैंने उधर का फ्लेम बंद करके इधर रख दिया है ताकि आपको देख सके मेरा कैमरा उतना अच्छा नहीं है, सारी वीडियो रिकॉर्ड नहीं हो पाएगी उधर से। मैं जैसा कि आपको बता रही थी कि आज गुरुवार है तो आज के दिन आ, मेरे और मेरे हस्बैंड का उपवास रहता है तो हम दोनों शाम को किसी एक अनाज का भोजन करते हैं, वो भी मीठा। आज के दिन नमकीन नहीं खाते हैं। देखिए मैंने इसमें sabudana डाल दिया है। sabudana डाल के लगभग 20 मिनट तक आपको बिना चीनी डाले आपको इसको उबालना है। इसके बाद आपको चीनी ऐड करना है। चीनी ऐड करने के बाद आपको इसको फिर लगभग 10 मिनट तक अच्छे से उबाल करके मीडियम आंच रखिएगा। मीडियम आंच से ज़्यादा रखेंगे तो sabudana चिपकने या जलने का चांस रहता है। एक चम्मच में मैंने यहाँ पे देखिएगा साइड में, एक चम्मच में मैंने थोड़ा सा आ, कुछ रखा हुआ है, तो वो इलायची है, केसर है, थोड़ा सा बादाम रखा हुआ है मैंने, मतलब उसको कूट के रखा हुआ है ताकि उसमें और अच्छी खुशबू आएगी। मैं ये बताना भूल गई थी आप लोगों को, बाद में मुझे याद आया। इससे खुशबू भी अच्छी आएगी और थोड़ा सा हल्का पीलापन भी आता है जो अच्छा लगता है देखने में, कलर अच्छा लगता है देखने में केसर वाला। देखिए कैसे उबल रहा है। चीनी डालने के बाद भी उबालना है आपको इस तरीके से, अच्छे तरीके से उबालना है। उबालने के बाद आपका जो खीर है वो बहुत ही मतलब थिक हो जाएगा। ज़्यादा उबालेंगे क्रीमी क्रीमी लगेगा देखने में। अभी देखिएगा रिजल्ट आपके सामने रहेगा। आपके यहाँ पे कैसे खीर बनाते हैं दोस्तों, आप ज़रूर कमेंट करिएगा। आपको वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक करिएगा। देखिए कितनी थिकनेस आ गई है उसमें, खीर में। इसी तरीके की थिकनेस चाहिए। अब सारे जो है इसमें ड्राई फ्रूट्स ऐड कर दीजिए, बाकी थोड़ा सा बचा लीजिएगा बाद में सजावट के लिए। और इसके बाद गैस को बंद कर दीजिएगा। Thank you for watching.